नौ साल गुजर गए हैं मोदी राज को, मगर मजाल है कि इस देश का मीडिया प्रधानमंत्री से एक सीधा सा सवाल पूछ पाए। यह शुगुफा जो बार बार छोड़ा जाता है, एक बार फिर छोड़ा गया है। और वो शिगुफा क्या है दोस्तों? कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले नौ सालों में कोई छुट्टी नहीं ली। जी हाँ, एबीपी न्यूज का ये पत्रकार और इसकी तरह अन्य जो छोटे छोटे गुल्लू और कालू हैं और पापा की परियाँ इस बात पर इतरा रहे हैं कि देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक भी छुट्टी नौ साल में नहीं ली। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पहले इस देश के प्रधानमंत्री कौन थे? Manmohan Singh. क्या उनके बारे में आप कभी ऐसी खबरें देखते थे, इस तरह का महिमा मंडन? मगर प्रधानमंत्री से सीधे सवाल पूछने के बजाय, ज्वलंत मुद्दों पर सवाल पूछने के बजाय इस तरह का अनर्गल प्रोपेगेंडा जो है वो आगे फैलाया जाता है।
न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे।
आपको याद है एबीपी न्यूज ने ही एक इंटरव्यू किया था प्रधानमंत्री से, और फिर उसी इंटरव्यू में एक पापा की परी ने पूछा था कि आप में इतनी ऊर्जा कहाँ से आती है, आप कौन सा टॉनिक पीते हैं मोदी जी? पाँच साल पहले मीडिया जहाँ है वो आज भी यहाँ पर है, और अब एक आरटीआई का सहारा लिया जा रहा है। इस आरटीआई में सवाल पूछा गया है कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले नौ सालों में कोई छुट्टी ली है? जवाब यह आया है कि प्रधानमंत्री ने कोई छुट्टी नहीं ली। चलिए आज मैं आपसे कुछ सवाल पूछता हूँ दोस्तों। आम आदमी पार्टी भी यह सवाल उठा रही है। पार्टी की प्रवक्ता हैं प्रियंका कक्कड़, उन्होंने यह वीडियो पेश किया है। यह वीडियो कौन सा वीडियो याद है आपको? जब प्रधानमंत्री ने एक डॉक्यूमेंट्री शूट की थी बेयर ग्रिल्स के साथ। जी हाँ, बेयर ग्रिल्स के साथ डॉक्यूमेंट्री शूट की थी कॉर्बेट जंगल में। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जब प्रधानमंत्री इस डॉक्यूमेंट्री को शूट कर रहे थे तब क्या उन्होंने काम से छुट्टी ली थी? क्या डॉक्यूमेंट्री शूट करना भी बतौर प्रधानमंत्री उनका काम है? और आपको यह भी पता होगा कि उस वक्त जब यह डॉक्यूमेंट्री शूट की जा रही थी तब पुलवामा में हमारे 40 जवान शहीद हो गए थे। प्रधानमंत्री ने इस डॉक्यूमेंट्री को नहीं रोका। यही नहीं, उसके बाद उनकी एक चुनावी रैली भी थी, उस चुनावी रैली को भी उन्होंने नहीं रोका। प्रधानमंत्री ये शूट करते रहे। सीधा सा सवाल और बहुत वाजिब सवाल है, जब प्रधानमंत्री इस तरह से डॉक्यूमेंट्री शूट करते हैं तब वो छुट्टी में आता है या काम में आता है, बताइए? क्योंकि यहाँ जो वो काम कर रहे हैं, देश का तो उद्धार नहीं हो रहा है ना।
तो ये जो काम है वो किसके अंतर्गत आता है? चलिए वो बात भी भूल जाइए। आपको याद होगा दोस्तों, पिछले नौ सालों में मेरे ख्याल से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह रिकॉर्ड बनाया है आजाद भारत के इतिहास में जितने भी प्रधानमंत्री रहे, प्रधानमंत्री पिछले नौ सालों में इस देश के इतिहास में सबसे ज्यादा चुनावी रैलीज करने वाले प्रधानमंत्री हो गए हैं। मगर जब वो रैलियों को संबोधित करने जाते हैं, मैं जानता हूं कि उनका पद होता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मगर वहां तो वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी यानी BJP के लिए वोट मांग रहे होते हैं, और न सिर्फ वोट मांग रहे होते हैं, वो विपक्ष को गाली दे रहे होते हैं, विपक्ष की आलोचना कर रहे होते हैं। और प्रधानमंत्री का जो पद होता है वो पक्षपात से ऊपर होता है। प्रधानमंत्री का पद पक्षपात से जोड़कर नहीं देखा जा सकता। मगर जब आप चुनावी रैलीज को संबोधित करते हैं, चाहे वो बंगाल में हो, चाहे वो केरल में हो, उत्तर प्रदेश में हो, मध्य प्रदेश में हो, बिहार में हो, गुजरात में हो, दिल्ली में हो, या जहां जहां आपने रैलीज को संबोधित किया है, तब आपने प्रधानमंत्री के तौर पर किया है, मगर आपकी पहचान उस वक्त भारतीय जनता पार्टी के सबसे कद्दावर नेता नरेंद्र मोदी की ज्यादा थी। अब ये जो आपने तमाम चुनावी रैलीज की हैं, सीधा सा सवाल आपसे, इन्हें आप छुट्टी में मानेंगे या प्रधानमंत्री के काम में मानेंगे? भाई ये सवाल होना चाहिए ना, क्योंकि मैंने कहा कि जब आप एक ऐसे मंच पर होते हैं, जब आप विपक्ष की आलोचना कर रहे होते हैं, तब आपका काम एक पार्टी के नेता के हैसियत से होता है, प्रधानमंत्री के तौर पर नहीं। हालांकि हालांकि पिछले कुछ दिनों से मैं लगातार देख रहा हूं कि सरकारी समारोहों में प्रधानमंत्री खुल के Congress की आलोचना कर रहे हैं, विपक्ष के बारे में तमाम चीजें कह रहे हैं। कभी वो विपक्ष के गठबंधन India की तुलना आतंकवादियों से करते हैं और यह सब सरकारी समारोह में होता है। कभी वो विपक्ष के गठबंधन India को घमंडिया बताते हैं, जिसमें कहीं ना कहीं India की भी तौहीन है। मगर ये तो बहुत छोटी चीज है, आप जानते हैं ना, अभी जो संसद का पांच दिन का सत्र बुलाया जा रहा है, खबर इस बात की है कि हो सकता है कि भारतीय संविधान में संशोधन किया जाए और हो सकता है India शब्द ही हटा दिया जाए। और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं दोस्तों? मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि यह खबर जो है सामने उभर कर आई है आपके स्क्रीन पर। Jairam Ramesh का यह बयान, इस पर गौर करना पड़ेगा। राष्ट्रपति भवन ने जी ट्वेंटी के रात्रि भोज निमंत्रण के लिए प्रेसिडेंट ऑफ India की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत का इस्तेमाल किया है। यह संघीय ढांचे पर हमला है। सीधा सा सवाल है कि जब भी निमंत्रण आता था अंग्रेजी में तो प्रेसिडेंट ऑफ India लिखा होता था, अब प्रेसिडेंट ऑफ भारत क्यों हो गया है? तो यहां पर यह सवाल उठना चाहिए कि भाई क्या India शब्द से इतनी एलर्जी हो गई कि अब प्रेसिडेंट ऑफ India की जगह आप प्रेसिडेंट ऑफ भारत कहेंगे? उसमें कोई दिक्कत नहीं है, मगर भारत शब्द का इस्तेमाल जब आप हिंदी में कहते हैं तब होता है, सिर्फ इसलिए कि विपक्षी गठबंधन अपने आप को India बोल रहा है, अब आप क्या संविधान से India को हटाना चाहेंगे? Congress क्या कह रही है दोस्तों आपके स्क्रीन पर? So the news is indeed true, खबर सच्ची है। Rashtrapati Bhavan has sent out an invite for G20 dinner on September 9th in the name of President of Bharat instead of the usual President of India. Rashtrapati Bhavan ने एक निमंत्रण भेजा है G20 रात्रि भोज में 9 सितंबर को, और वहां पर लिखा गया है प्रेसिडेंट ऑफ भारत, ना कि प्रेसिडेंट ऑफ India. नाउ गौर कीजिएगा, now article 1 in the constitution can be read, Bharat that was India shall be a union of states. Now, even this union of states is under assault. साफ तौर पर यहां पर कह रहे हैं Jairam Ramesh कि अब यूनियन ऑफ स्टेट्स जो है उस पर भी हमला हो रहा है। अब India से भी मोदी जी को एलर्जी हो रही है। प्रधानमंत्री छुट्टी लेते हैं नहीं लेते हैं, मुद्दा ही नहीं है दोस्तों। असली मुद्दों को संबोधित कीजिए। और मैं आपके सामने दो मुद्दे लेकर आना चाहता हूं। सरकारी वकील Harish Salve आपकी स्क्रीन पर, इनकी शादी हुई है दोस्तों, और आप जानते हैं उनकी शादी में कौन दो लोग दिखाई दिए? भगोड़ा Lalit Modi और मोइन कुरैशी। Lalit Modi की तो आप तारीफ जानते हैं, हम्म, देश से भाग गया था और तब से वापस नहीं आया है। मोइन कुरैशी कौन है? मोइन कुरैशी वो हैं जिनके चलते दो सीबीआई के डायरेक्टर्स की छुट्टी हो गई। आपके स्क्रीन पर यह है सीबीआई के पूर्व निदेशक रंजीत सिन्हा। आप जानते हैं मोइन कुरैशी जिस पर आरोप था मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर, इस पर आरोप था भ्रष्टाचार को लेकर, इस पर आरोप था सरकारी अधिकारियों को भ्रष्टाचार रिश्वत देने का, ये तमाम आरोप थे मोइन कुरैशी में। उसने सीबीआई के पूर्व निदेशक रंजीत सिन्हा के घर में करीब 70 बार दस्तक दी थी, 70 बार गए थे। यही नहीं, उसके बाद जो सीबीआई के डायरेक्टर थे जिनका नाम था एपी सिंह, उनके साथ भी फोन पर लगातार बातचीत हो रही थी। और इन दोनों सीबीआई के डायरेक्टर्स को हटना पड़ा था मोइन कुरैशी की वजह से, जिस पर भ्रष्टाचार, मनी लॉन्ड्रिंग, ये तमाम आरोप थे दोस्तों। ये दो लोग Harish Salve की पार्टी में दिखाई देते हैं। उनकी तीसरी शादी में Harish Salve, जो कि प्रधानमंत्री ने एक देश एक चुनाव को लेकर पूरी जो समिति बनाई है उसका हिस्सा है, वो Harish Salve जो भाजपा के करीब हैं। मैं आपसे एक बहुत सीधा सा सवाल पूछना चाहता हूं। कल्पना कीजिए कपिल सिब्बल या चिदंबरम दोनों वकील हैं। अब इनके साथ कोई भगोड़ा, मेहुल चोकसी, नीरव मोदी, विजय माल्या कोई दिखाई देता, उनकी फोटो खींचती। आप कल्पना कर सकते हैं कि मीडिया कितना बड़ा बवाल करता है इस पे।
कितने प्राइम टाइम डिबेट्स होते, मगर मजाल है Harish Salve पर कोई सवाल भी उठा दे। उल्टा Harish Salve टेलीग्राफ को इंटरव्यू में कहते हैं कि जो लोग इस वीडियो की आलोचना करते हैं वो दरअसल मुझसे जलते हैं, मेरी तीसरी शादी से जलते हैं। वो खुलेआम कह रहा है कि मोइन कुरैशी और Lalit Modi मेरे दोस्त हैं और मुझे कोई शर्म नहीं है। ये वही Harish Salve हैं दोस्तों जो प्रधानमंत्री की समिति का हिस्सा हैं एक देश एक चुनाव को लेकर। सीधा सा सवाल, प्रधानमंत्री ने 9 साल में छुट्टी ली है नहीं ली है, यह मुद्दा ज्यादा जरूरी है या Harish Salve का यह मुद्दा? अब एक और मुद्दा लाता हूं जो कायदे से मीडिया को पूछना चाहिए था। आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये खबर देखिए। आठ दलों की संपत्ति आठ हजार आठ सौ उनतीस करोड़, भाजपा के पास छह हजार छियालीस करोड़। इस वक्त तमाम जो राजनीतिक दलों की जो संपत्ति है कुल, वो है आठ हजार आठ सौ उनतीस करोड़ और इसमें से भाजपा के पास हैं छह हजार छियालीस करोड़। इनमें से जो बड़ी तादाद में पैसे आए हैं ना दोस्तों, जानते हैं कौन सा पैसा है? सीक्रेट इलेक्टोरल बॉन्ड्स, यानी कि गुप्त चुनावी चंदा जो चोर रास्ते से आता है, जिसकी कोई जवाबदेही नहीं है। और अब देखिए कितनी बड़ी धन्ना सेठ पार्टी है BJP. क्या कोई मीडिया का संस्थान, कोई गोदी मीडिया न्यूज चैनल पापा की परी यह सवाल पूछ रही है कि पैसा कहां से आया? और अगर भाजपा के पास नब्बे प्रतिशत पैसा है तो चुनावों में विपक्ष क्या खाक मुकाबला करेगा? BJP के हाथ में पहले से मीडिया है, एजेंसीज हैं, पैसा है, ताकत है, प्रोपेगेंडा है। ऊपर से मीडिया यह सवाल भी नहीं पूछता है, ना Harish Salve पर, ना एडीआर की इस रिपोर्ट पर जो अभी अभी मैंने आपको बताई। और अनर्गल बात क्या होती है कि पिछले नौ सालों में प्रधानमंत्री ने छुट्टी नहीं ली। अरे छुट्टी ना लेकर क्या कमाल कर लिया। दोस्तों, पत्रकार आदेश रावल ने एक बहुत अच्छा ट्वीट किया और मुझे उनका एक ट्वीट बहुत पसंद आया। मैं चाहूंगा आप भी इस पर गौर करें। आदेश रावल क्या कह रहे हैं, गौर कीजिएगा आपके स्क्रीन पर। क्या किसी मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री को भी छुट्टी की आवश्यकता पड़ती है? छुट्टी देने वाले भला किससे छुट्टी लेंगे? उस पावर से जो आपको सोने नहीं देती, उस सत्ता से जिसके पीछे सब भाग रहे हैं, उन आलीशान महलों से जो सबका सपना है, किससे छुट्टी लेंगे? उन गूंजते नारों से छुट्टी, बड़ी बड़ी कारों से छुट्टी, आधी रात के स्वागत से छुट्टी, बड़े जहाज से छुट्टी, विदेश यात्राओं से छुट्टी, किससे छुट्टी लेंगे?
बात तो सही है ना, ये तो प्रधानमंत्री है, ये तो प्रधानमंत्री पर है कि वो जब मर्जी छुट्टी लें। आज की तारीख में प्रधानमंत्री के सामने एक ऐसी भीड़ है, ऐसे एक ऐसे अंधभक्त हैं जो उन्हें खुदा मानते हैं, उनके एड्रेनलिन को बढ़ाने के लिए, उनके खून के पारे को बढ़ाने के लिए ऐसे आदमी को छुट्टी की क्या जरूरत है दोस्तों। और सबसे बड़ा सवाल, आजाद भारत के इतिहास में क्या इस तरह के आरटीआईज और इस तरह की बातचीत कभी हुई है जो अब जाकर हो रही है? गौर कीजिए कि हम अपने राजनीतिक विमर्श का क्या मजाक बना रहे हैं और यह मीडिया आपको दिमाग से किस कदर कद्दू कर रही है। गौर कीजिएगा या ऐसे ही चलते रहने देना है? क्यों? अपन तो सवाल उठाएँगे दोस्तों। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।